हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to online GYAN BY ANAND। तो मेरे उत्तराखंड के प्यारे साथियों, अपने उत्तराखंड में भर्तियों की पल पल की अपडेट पहुंचाने मैं आनंद मेहरा आपके सम्मुख हमेशा तत्पर रहता हूं। बीते दिन हमारे माननीय पुष्कर सिंह धामी जी ने एक समीक्षा बैठक विभागों के लिए, विभागों से अपने यहाँ पे रिक्त पदों का यहाँ पे ब्यौरा मांगा गया था। मेरे प्यारे मित्रों, 6255 जो पद है शिक्षा विभाग में खाली मिले साथियों, जिसमें आपको बता दूं 3000 जो पद है शिक्षा विभाग में स्कूलों में चतुर्थ श्रेणी कैडर के हैं और लंबे समय से तो वीआरपी ब्लॉक स्तर पर जो मेंटेनेंस और स्कूल स्तर पर जो मेंटेनेंस से संबंधित वर्क करते हैं 955 पद ये खाली मिले और 2300 जो है शिक्षकों के पद खाली मिले। मेरे प्यारे मित्रों, आपको पता है हमारे उत्तराखंड में UKSSSC से जो भर्तियां सहायक अध्यापक एलटी की हुई है वो काफ़ी समय से लंबित है। यदि यह भर्ती अभी तक हो जाती तो जाहिर है कि यह कमी तो अभी तक हमारी पूर्ण हो जाती। तो 6255 युवाओं को भर्ती करेगी धामी सरकार। साथ ही इसमें 2300 यानी 2300 अतिथि शिक्षकों की भर्ती इसी महीने होगी। यदि ये भर्तियां परमानेंट होती तो हमारे उत्तराखंड के युवाओं को जॉब सिक्योरिटी तो मिलती, बट ऐसा कोई, ऐसा कोई भी प्रावधान हमारी धामी सरकार ने अभी तक नहीं बनाए हैं, न अतिथि शिक्षकों के लिए न आउटसोर्स कार्मिकों के लिए। तो 2300 अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति के लिए निर्णय धामी जी द्वारा लिया गया कि एक महीने के अंदर इन पर आप लोग भर्ती का प्रस्ताव बनाकर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी करो। और स्कूलों में जो चतुर्थ श्रेणी कैडर की काफ़ी लंबे समय से भर्तियां नहीं हुई है, जिसमें 3000 पद खाली हैं, इनको आउटसोर्स से भरने का निर्णय यहाँ पे लिया गया है। तो यदि आप लोग भी इच्छुक हो तो जल्द मैं आपको इसकी इन्फॉर्मेशन दूंगा जब से ये पद भरने शुरू होंगे। तो स्कूल में जो चतुर्थ श्रेणी कैडर की भर्ती काफ़ी लंबे अरसे से नहीं हुई है, इनको आउटसोर्स से भरने का निर्णय यहाँ पे धामी जी के द्वारा लिया गया है। और 955 पद जो है ब्लॉक स्तर पर और स्कूल स्तर पर ये 955 पद ये खाली है जो मेंटेनेंस से संबंधित वर्क करते हैं उनके। तो ये जो है भर्ती का ब्यौरा बीते दिन शिक्षा विभाग से लिया गया। पर हमारे शिक्षा महानिदेशक जी का कहना है कि मुख्यमंत्री के निर्देशों के तहत गेस्ट टीचरों के 2300 रिक्त पदों पर एक माह के, अ, भर्ती लाई जाएगी, माह में भर्ती लाई जाएगी, अन्य पदों पर भी जल्द भर्ती का प्रस्ताव बनेगा साथियों। तो आपको जल्द इसके बारे में मैं भी आपको अपडेट दे दूंगा जैसे हमें जानकारी मिलती है गेस्ट टीचर की भर्ती आएगी जब और जब आउटसोर्स की भर्ती आएगी। तो आप लोग हमसे जुड़े रहेगा। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब, बगल में बेल आइकन अवश्य करें, आप लोग राइट कॉर्नर में होगा उसको प्रेस करके, ताकि आप लोग हर चीज़ से समय रहते अपडेट हो सको। तो आज की वीडियो में ऐसे विदा लेता हूँ और आप लोगों को हमेशा इस उत्तराखंड की भर्तियों से जोड़ने का पूरा प्रयास मैं करूँगा। Thank you, God bless you, जय उत्तराखंड।